Back to my YouTube channel medical and nurses hub. मेरा नाम है कीर्ति। सो गाइस हम डिस्कस करने वाले हैं स्टाफ नर्स की परमानेंट पोस्ट के लिए। तो गाइस जो वैकेंसी रहने वाली है परमानेंट के साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए पोस्ट है यहाँ पर, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो भी लोग अप्लाई करें एक बार आप लोग नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लेना। तो जो वैकेंसी निकाली है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने, यूपीएससी ने। तो आपको यूपीएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर ये देखिए स्क्रीन आपको शो हो रही है। तो यहाँ पे आपको रिक्रूटमेंट सेक्शन में जाके एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना होगा। जो न्यू एडवर्टाइजमेंट नंबर दिख रहा है यहाँ पर 14/2020, तो इसको हम ओपन करेंगे। तो जो वैकेंसी है यहाँ पर ज़्यादा पोस्ट नहीं है, बट जो भी लोग इंटरेस्टेड हों वो लोग अप्लाई ज़रूर करना है इस पोस्ट के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे स्टाफ नर्स पोस्ट के लिए और नर्सिंग ट्यूटर के लिए यहाँ पर पोस्ट निकाली गई हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए और साथ ही साथ यहाँ पर नर्सिंग ट्यूटर के लिए। तो ये देखिए सेकंड नंबर में वैकेंसी नंबर दिया है यहाँ पर 20, 11, 11, 40, 21 and 14। Only one post है यहाँ पर। तो असिस्टेंट प्रोफेसर या फिर सीनियर ट्यूटर के लिए इस पोस्ट का नाम रखा गया है। Ministry of health and family welfare ने ये पोस्ट निकाली है। ओनली एसटी कैंडिडेट के लिए परमानेंट पोस्ट है। लेवल 10 से आपको पे किया जाएगा। 40 ईयर मैक्सिमम जो एज लिमिट है। साथ ही साथ जो सेंट्रल के रूल्स रहेंगे उस हिसाब से आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जा सकता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपके पास एमएससी नर्सिंग होना चाहिए। साथ ही साथ 5 साल का वर्किंग एक्सपीरियंस हो, जिसमें से 3 साल का एक्सपीरियंस आपके पास पब्लिक हेल्थ टीचिंग और नर्सिंग सर्विसेज का होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे जब भी आप अप्लाई करें तो इस नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लें कि आपकी ड्यूटीज़ क्या होने वाली हैं। क्लिनिकल नर्सिंग, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन किस बेस पे आपको है जो ड्यूटी में लगाया जाएगा और आपका जो हेडक्वार्टर रहेगा जॉब के लिए वो हो सकता है दिल्ली दिया जाए, बट यहाँ पर किसी भी स्टेट में आपकी है जो पोस्टिंग की जा सकती है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे स्टाफ नर्स के लिए। फोर्थ नंबर में देखिए तो यहाँ पर स्टाफ नर्स के लिए ओनली 2 पोस्ट है, 2 vacancies for the post of staff nurse Farakka barrage project के लिए। ये भी परमानेंट पोस्ट है। यहाँ पर साफ लिखा है the post are permanent. एक यूआर कैटेगरी के लिए पोस्ट है और एक एससी के लिए। पे स्केल 7th पे रहेगा आपका। एज लिमिट है 30 ईयर। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में कहा है इन्होंने 12th होना चाहिए आपके पास। साथ ही साथ आपके पास 3 ईयर का या तो जीएनएम हो या फिर बीएससी नर्सिंग कोर्स हो आपके पास कंप्लीट। किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से या फिर आईएनसी से रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। यहाँ पर एज में और क्वालिफिकेशन में रिलैक्सेशन है वो सभी आपको सेंट्रल के रूल्स के हिसाब से मिलेगा। तो जो भी लोग अप्लाई करें वो भी नोटिफिकेशन को पढ़ लें। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि आप लोग इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होना है आपके।
और लास्ट डेट है ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फॉर्म के लिए 3 दिसंबर 2020। प्रिंटेड एप्लीकेशन के लिए है 4 दिसंबर 2020। तो यहाँ पे आपको अप्लाई करने के लिए जो ये वेबसाइट में जो ब्लू कलर से हाईलाइट शो हो रही है, इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि तो ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन के लिए जो वेबसाइट है यहाँ से आपके फॉर्म फिलअप होंगे। तो जो भी लोग इन पोस्ट के लिए अप्लाई करें वो लोग एक बार नोटिफिकेशन ज़रूर प्रॉपरली पढ़ लें। और आपको ओनली 25 रुपीज़ बस पे करना है इस पोस्ट के लिए। किसी भी पोस्ट के लिए यदि आप लोग अप्लाई करते हैं इसमें तो आपको ओनली 25 रुपये बस है जो एप्लीकेशन फ़ी लगने वाली है। Age relaxation all over things जो भी सेंट्रल के रूल्स रहेंगे उस बेस पे आपको लगेंगे। तो आप लोग एक बार नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ लेना। यहाँ पर ये देखिए एप्लीकेशन फ़ीस में साफ लिखा है ओनली 25 रुपीज़ हैं जो आपको पे करने होंगे, जो आप नेट बैंकिंग SBI के थ्रू या फिर किसी भी मास्टर क्रेडिट डेबिट कार्ड के थ्रू पे कर सकते हैं। और जो एप्लीकेशन फ़ी है वो रिफंडेड नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं हम कि जो आपका सिलेक्शन है किस बेस पे होगा। तो रिक्रूटमेंट टेस्ट होगा आपका फॉलोड बाय इंटरव्यू के थ्रू। तो यहाँ पर 100 मार्क्स का होगा, जिसमें से पासिंग मार्क्स है ओनली UR और EWS category के लिए 50 मार्क्स, OBC के लिए 45, SC ST PH के लिए 40 मार्क्स। आउट ऑफ 100 में से आपको इतने मार्क्स चाहिए होंगे, पासिंग मार्क्स है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि आप लोग अप्लाई कैसे कर पाएंगे फॉर्म को, कहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन वेबसाइट को ओपन करना होगा। तो ये ओपन हो गई है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की जो वेबसाइट है। तो यहाँ पर ये देखिए online recruitment application for various recruitment post. तो रिसेंट का नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर 3/12/2020 जो लास्ट डेट दी हुई है। तो आप स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, सीनियर ट्यूटर के लिए अप्लाई करते हैं, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे आपको अप्लाई now पे जैसे ही क्लिक करते हैं, आप स्टाफ नर्स पे क्लिक करके देखना चाहें तो ऐसे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना होगा। आपको फॉर्म फिलअप करने के बाद है जो अपना ऑल ओवर थिंग्स है जो यहाँ पर फिलअप करने के बाद आपको ऑनलाइन ही इसको सेंड करना है। तो यहाँ पर आप वैकेंसी की डिटेल पहले चेक कर सकते हैं, यदि आपको उस नोटिफिकेशन में समझ में नहीं आई है तो। 44,900 से लेके आपको 1,42,400 रुपये तक पे किया जाएगा। 30 साल एज लिमिट है, not exceeding 35 year. Education में आपके पास GNM हो, BSc nursing हो। साथ ही साथ यहाँ पर जो भी रूल्स हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के वो अप्लाई होंगे। ड्यूटी क्या रहेंगी, प्रोविजनल पीरियड 2 साल का है यहाँ पर। हेड क्वार्टर क्या रहेगा आपका, फरक्का वेरिस प्रोजेक्ट, और अदर डिटेल्स भी हैं यहाँ पर, तो आप लोग वो भी ज़रूर पढ़ लें। और कुछ कंडीशंस हो वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे एग्जिट करना है, यहाँ पर डायरेक्ट आपको अप्लाई करना है। तो ये देखिए, जब भी आप इसको अप्लाई करें, इन्होंने भी साफ साफ कहा है कि इस नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लें। नेक्स्ट आपको ये सभी नोटिफिकेशन पढ़ के क्या करना है, आगे की तरफ बढ़ते जाएं, फॉर्म फिलअप करना होगा। सो I hope guys आपके लिए नोटिफिकेशन है जो हेल्पफुल रहा हो। So thank you for watching us, bye bye.